सब्सक्राइब कीजिए टेकन और व्यू चैनल को और बेल आइकन को दबाईए हिंदी टेकनिकल वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए तो फाइनली रियल्मी ने लॉंच कर दिया है अपना फ्लैक्शिप परफॉर्मेंस ओरियंटेट स्मार्टफोन रियल्मी 3 प्रो अच इस वीडियो में हम बात करेंगे रियल्मी 3 प्रो के बारे में और अगर आप प्लान करें 29 अपुल की फिर्स सेल में रियल्मी 3 प्रो लेने के लिए दोस्तो पहले बात कर लेते हैं डिस्प्ले और डिजाइन की तो Realme 3 Pro में हमें मिलता है एक 6.3 इंच की Full HD Plus IPS LCD डिस्प्ले जिसके उपर हमें मिलता है एक Water Drop Notch और उसके नीचे है 25 Megapixel की एक Front Facing Selfie Camera और इसके साथ सामने की तरफ हमें मिलता है Gorilla Glass 5 की Protection दोस्तो Realme 2 Pro से अगर आप compare करते तो इस बार हमें पीछे के साइड एक नया डिजाइन देखने को मिलता है जो Realme कहता है 3D Speedway Design और यह देखने में काफी बढ़िया लग रहा है पर अगर बात करें build quality की तो Realme 2 Pro या फिर Realme 3 की तरह इस बार भी हमें polycarbonate back या फिर plastic back design मिल रहा है पिछे के साइड हमें मिलता है dual rear cameras जिसमें primary sensor 16MP की Sony IMX5 on 9 sensor जो हमें देखने को मिला था OnePlus 6T में और उसके साथ हमें मिलता है 5MP f2.4 वाला depth sensing camera तोस्तो इस बार Realme 3 Pro में आप 4K video recording कर सकते हैं पर 4K video recording stabilized नहीं होगा पर अगर आप Full HD 1080p video recording करते हैं तो उसमें आपको image stabilization मिल slow-mo video recording का option जी हां Realme 3 Pro में आपको मिलता है slow-mo video recording जो आप shoot कर सकते maximum 960fps में आपको मिलता है Snapdragon 710 CPU जी हां ये थोड़ा पुराना CPU है पर ये बहुत ही एक बढ़िया power efficient CPU है तो आप expect कर सकते Realme 3 Pro में बहुत ही बढ़िया एक battery backup नागर बात करें gaming की तो दोस्तो Realme 3 Pro में आपको Fortnite gameplay मिल जाएगा क्योंके Fortnite officially supported Realme 3 Pro में जी हां Fortnite SI game है जो बहुत ही कम phones में supported है और इस बार हमें Realme 3 Pro में Fortnite officially supported मिलता है तो अगर आप बहुत देर तक गेमिंग करते तो आपके phone का battery भी जादा drain होता है तो इसके लिए हमें Realme 3 Pro में मिलता है 4045 mH की battery और उसके साथ जो Snapdragon 710 CPU है वो काफी कम होता है compared to other mid-range Snapdragon CPUs और अगर बात करें charging की तो इसके साथ हमें मिलता है VOOC 3.0 20W की fast charging जो इस phone को 0-90% एक घंटे में चार्ज कर देगा Now सबसे बढ़िया बात है कि यह जो VOOC 3.0 का charger है यह हमें मिलता है box के अंदर तो Redmi Note 7 Pro की तरह आपको अलग से fast charger खरीदने की जरूरत नहीं है Now next बात कर लेते है SIM slot की तो इसमें आपको मिलता है dedicated micro SD card slot जी हार Redmi Note 7 Pro में हमें मिलता है hybrid SIM solution पर इसमें आपको triple slot वाला SIM setup मिलता है जिसमें आप अलग से 2 nano SIM के साथ एक micro SD card को use कर सकते है तो अगर आप खरीदते है base variant जिसमें आपको मिलता है 64 GB का internal storage फिर भी आपको storage के मामले में कोई tension लेनी की जरूरत नहीं है क्योंकि इसमें external SD card को लगाके इसकी storage को expand कर सकते है अगर finally बात करे availability की तो जैसे मैं पता है कि Redmi phones के लिए जो flash sale होता है उसमें बहुत ही ज्यादा rush रहता है और अगर आप Redmi Note 7 Pro को खरीद लिये है या फिर अगर आप try कर रहे हैं खरीदने के लिए तो आपको पता होगा कि Redmi Note 7 Pro का जो flash sale होता है उसमें phone का जो stock है वो काफी कम रहता है जिससे almost किसी को भी phone नहीं मिलता है पर ऐसा कुछ Realme के phones के साथ नहीं होता है जी हां Realme phones को खरीदने के लिए भी आपको flash sale में ही खरीदना पड़ेगा पर Realme की phones में उतना ज्यादा rush नहीं रहता है तो अगर आ आपको better hardware, improved camera और एक bigger battery size मिलता है उसके साथ आपको मिलता है book charging पर अगर design की बात करें तो design में वैसा कोई changes नहीं है Realme 2 Pro या फिर Realme 3 की तरह देखने में एकदम same लगता है अगर आप सोच रहे एक gaming phone लेने के लिए जिसमें games बहुत ही बढ़िया चलेगा और आपका budget है under 15,000 तो Realme 3 Pro एक बहुत ही बढ़िया phone है पर मेरे हिसाब से type C port या फिर glass back या फिर end display fingerprint scanner अगर इन तीनों में से कोई भी feature इस phone में होता तो ये phone एक killer phone होता नाव कुछ हद तक Realme 3 Pro Redmi Note 7 Pro से better है क्योंके MIUI 10 की तरह color OS भी एक feature packed OS है जिसमें आपको बहुत साड़ा extra features मिलता है और इसमें आपको कोई ads नहीं मिलता है और जो सबसे important बात है कि Realme Note 7 Pro में आपको काफी ज्यादा heating issues मिलता है glass back phone होने के वज़े से पर अगर आप दूसरे point of view से देखते है तो Redmi Note 7 Pro में आपको एक premium film मिलता है glass body phone होने के वज़े से जो आपको Realme 3 Pro में नहीं मिलता है तोस्तों हम बहुत ही जल्दी एक detailed comparison वीडियो करेंगे Realme 3 Pro और Redmi Note 7 Pro के बीच पर अभी आप हमें बताए कि आपको Realme 3 Pro और Redmi Note 7 Pro के बीच में से क्या लगता है कि कौन से फोन बैटर है और यहीं ताद कर आपको बिदेरे पसंद हो कीजिए और चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए इसके साथ यह साथ हम इस वीडियो को करते है और मिलते है अगले वीडियो में